जय जय श्री कृष्णा। दोस्तों, बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल पर। सबसे पहले आपको दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माँ लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से निवास करे और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हों। आज का वीडियो में हम बात करेंगे लक्ष्मी पूजन के बारे में। पहली बात, जैसे भी आपके घर में हर साल पूजा होती है, आपने वैसे ही पूजा करनी है। शाम के समय जब आप लक्ष्मी पूजन करने बैठे तो सबसे पहले गणेश जी को प्रणाम करना, थोड़ी देर ओम नमः शिवाय का जाप जरूर करना, क्योंकि पंचाक्षर मंत्र का जाप करने से पूजन में जो भी त्रुटि रह जाती है वो क्षमा हो जाती है। उसके बाद माँ लक्ष्मी के आगे हाथ जोड़कर प्रार्थना करना कि हे माँ, हमने पूर्व में जो भी गलती करी हो, हो सकता है आप हमारे दरवाजे पर आई हों और हम आपका सम्मान ना कर पाए हों, पर हे माँ, हे माँ वैभव लक्ष्मी, आरोग्य लक्ष्मी, हे माता अष्टलक्ष्मी, संतान लक्ष्मी, धन लक्ष्मी, हे माँ, ये घर, ये परिवार आपका है, आप इस घर से रुष्ट होकर ना जाइएगा और अपनी कृपा सदा इस परिवार पर बनाए रखना। उसके बाद दो दीपक, एक घी का और एक सरसों का, दोनों ही अखंड रात्रि भर जलाना। घी का दीपक लक्ष्मी जी के सीधे हाथ पर, अपने हाथ पर नहीं, लक्ष्मी जी के सीधे हाथ पर, और तेल का दीपक लक्ष्मी जी के उल्टे हाथ की तरफ रखना। रोली, चंदन, अबीर, गुलाल, मेहंदी, पीले अक्षत, सुंदर सुंदर फूल, पांच या सात कमल गट्टे, पांच या सात अमर बेल के टुकड़े, पांच हल्दी की गांठ, थोड़े हरे मूंग 21 या 31 दाने, एक कटोरी में खड़ा धनिया और थोड़ा गुड़ रखना। इससे हमारे घर में मंगल कार्य होते हैं। जैसे भी आप हर बार पूजन करते हो, आपके बड़े बुजुर्ग आपको बताते रहे हैं, आपके परिवार में जैसे भी पूजा करी जाती है वैसे ही पूजन करना। माता को मीठे का भोग लगाना, सुंदर कलश की स्थापना करके उसके ऊपर श्रीफल रखकर आपके घर में जो भी भगवान बैठे हों उनका पूजन करना। अपनी कुल देवी या देवता, अपने पूर्वजों का भी स्मरण करना। सुंदर भाव से सभी देवी देवताओं का स्मरण करना। चांदी के सिक्के का पूजन जरूर करना। माता का पूजन करें, स्मरण करें, आरती करें। उसके बाद 11, 21, 31, 51 जितने भी आप दीप जलाते हो जलाना।
माता रानी सब पर कृपा करे, सभी के भंडार भरे। मेरी तरफ से सभी धर्म प्रेमी बंधुओं को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हर हर महादेव।